सब्सक्राइब करें वक्टेक चैनल को और बेल आइकन प्रेस करें न्यू वीडियो अपडेट्स डेली हसल करने के लिए दोस्तों हो सकता है केज घेकर वे आपने सर्वर्स के बारे में सुना हो लेकिन अप नहीं जानते हो कि यह क्या चीज़ है तो आप इस वीडियो के साथ ही रहें आज मैं आपको यह सब एक्सप्लेइन करोगा कि सर्वर क्या चीज़ है और यह कहां इस्तमाल होता है तो दोस्तों मेरा नाम है वक्टेक चैनल में खुश्य आमदीर कहता हूं दोस्तों यहां पी अगर हम सर्वर की बात करें तो अगर हम इसे यहां देखें कि यह इंगलिश वर्ड है तो इसका यहां पे हमें क्या मतलब मिलेगा server यनके कोई भी चीज़ आपको serve करने वाला यनि अगर मेरे पास यह चीज़ है फर्स करें मेरे पास यह keyboard है आप मुझे keyboard मांगकर मैं आपको यह keyboard देता हूँ तो मैं server कहलाओंगा ठीक है और आप client कहलाएंगी क्या आप मुझे से कुछ चीज़ मांग रहे है और मैं आप कुछ चीज़ provide कर रहा हूँ इसलिए मैं हूँ server अब अगर यहाँ पे हम बात करते हैं server की internet की term में तो वो कुछ इस तरह से है कि server आपको वो सब provide करते हैं यानिके यह सब website internet पे जो कुछ भी है वो एक server पे upload होती है और जब आप server से कोई demand करते हैं तो वो server आपको उसका feedback में वो चीज़ दे देता है जो आपको चाहिए यानिके यह concept उतना ही simple है जितना है कि मैंने आपको बताया आपने एक demand की आपको चीज़ मिल गई वो सिर्फ जो चीज़ जिसने आपको दी वो है server जो आप internet पे क्या चीज़ मांगते है internet पे आप websites मांगते है उसके अंदर से curious मांगते है यानिके जो आपको चाहिए उसके आप curious देते हैं और आपको वो चीज़ मिल जाती है कि आप उनके उपर कोई भी अपनी website को upload करें कम किमत के उपर कि आपको server buy ना करना पड़े उसका ख्याल ना रखना पड़े और कुछ चीज़ यहां कि बहुत ना करनी पड़े और आप वहाँ पे अराम स्कून से अपनी website को upload कर ले अब उसको हम कहेंगे hosting जो कि आपको servers की तरफ से मिलती है आपको sub server मिलते है वहाँ पे हम अपनी website को upload कर सकते हैं यहाँ पी अगर हम देखें कि क्या server कोई computer भी हो सकता है यानि कि आपके पास कोई computer है तो क्या वो भी server हो सकता है या server कोई different चीज़ है तो मैं आपको पता तो server एक different चीज़ है आपके computer से आपके computer में जो specifications है आपके पास server उससे काफी आगी है उसमें काफी ज़्यादा अच्छी specifications होती है उसके लगाँ आप यूज़ करने रहते हैं अपने computer को भी as a server तो आप कर सकते हैं अगर आप बात करते हैं सिर्फ server की तो server एक different चीज़ है आपके computer से उसमें ज़्यादा power है ताकि वो ज़्यादा लोगों को वो चीज़ सर्व कर सके लेकिन आपका PC ज़्यादा लोगों को वो चीज़ नहीं दे पाएगा जो वो demand कर रहे होगा यह नहीं आपकी website आपके PC पर ही upload करके PC को ऐसा server इस्तमाल करेंगे तो जब आपकी website पर ज्यादा traffic होगी तो आपका PC हैंग हो जाएगा बंद हो जाएगा यहीं कि आपका server बंद हो जाएगा आपकी website डाउन हो जाएगी इसलिए यहाँ पर अगर आप काम में लेंगे server को तो वो best काम करेगा आपकी website के लिए तो दोस्तों अमीद है कि आपको server का concept समझ में आगया होगा मिलूगा मैं आपसे अपने अगली वीडियो में अभी के लिए वीडियो को लाइक करें शेयर करें कमेंट में मुझे बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी अभी के लिए सिर्फ इतना ही